धोबिन के बहू मेरा कोई पैंट शर्ट प्रेस नहीं है क्या? धोबिन के यहाँ प्रेस करने को दी हूँ, अभी मंगवाती हूँ। परेशान मत हो, मैं ही जाकर ले आता हूँ, ब्लॉक में ही तो रहती है, कह पैरों में लोवर डाल फ्लैट से बाहर निकल गया। मन में गायत्री मंत्र जपते धोबिन की दुकान पर पहुंच गया। एक कमरे का फ्लैट है उसका ग्राउंड फ्लोर पर। फ्लैट के हाल में एक बड़ी सी मेज उसकी दुकान थी। फाटक पर पहुंच आवाज लगा जा ही रहा था कि पूजा की घंटी के साथ शुद्ध विष्णु सहस्रनाम का पाठ सुन मेरा कंठ अवरुद्ध हो गया। शुक्लावर्धम विष्णुम शशिवर्णम चतुर्भुजम। आधे घंटे तक मंत्रमुग्ध हो सुनता रहा। जब मंत्रों की आवाज बंद हुई तब आवाज लगाई। दरवाजा उसी ने खोला था। नमस्ते साहब कह उसने हाथ जोड़े। उसे देख ऐसा लगा जैसे कोई तपस्विनी तपस्या से उठकर आई हो। अनायास मेरे भी दोनों हाथ जुड़ गए। मैंने प्रेस कपड़े देने को कहा। उसने कहा आप चलिए, मैं आपके फ्लैट पर ही लेकर आती हूँ। ये औरत आज मुझे रहस्यमयी लगने लगी है। उम्र कोई पचपन साठ साल की। ऐसे ही एक दिन शाम को कपड़े लेने के लिए इसकी दुकान पर शाम के समय चला गया था। उस समय यह अपने किशोर पोते को को त्रिकोणमिति के sin, cos, tan, sec, cosec, cot का मान निकालना पढ़ा रही थी। उसके पाने का तरीका देख ऐसा लगा जैसे कोई अच्छी पढ़ी लिखी प्रशिक्षित अध्यापिका पढ़ा रही हो। मुझे उसके बारे में जानने की प्रबल उत्सुकता जाग उठी है। मन में कोई चाह जगे तो वह किसी न किसी रूप में पूरी हो जाती है। जाड़े में रोजाना धूप सेंकने की आदत हो गई है। चार पांच सेवानिवृत्त लोगों की टोली बन गई है। एक एक करके लोग ग्यारह बजे तक इकट्ठा होते हैं और एक बजने के बाद एक एक कर चले जाते हैं। आज सभी के चले जाने के बाद मैं बैठा था। सामने से गुजरते हुए उसने मुझे नमस्कार कहा, आओ बैठो, कभी आराम भी तो कर लिया करो। आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं? नहीं। हाँ बैठ जाओ, मुझे तुम्हारे बारे में जानने की उत्सुकता है। क्या जानना चाहते हैं? मुझे जानते तो है आप, मैं आपके सोसाइटी में रहने वाली धोबिन हूँ। आप सबके कपड़े धो प्रेस कर अपना और अपने परिवार का पेट पालती हूँ। हाँ, आप मेरे परिवार के बारे में नहीं जानते शायद, तो बता दूं, एक बेटा है।
जो फौज अधिकारी है। बहू है, एक पोता है जो हाई स्कूल में पढ़ता है। बहू पोता मेरे साथ ही रहते हैं। बेटा नहीं चाहता कि अब मैं कपड़े धोने प्रेस करने का काम करूं, मगर मैंने कह दिया जब तक ताकत है करूंगी। जिसने बुरे समय में साथ दिया उसे ऐसे कैसे छोड़ दूं। चलती हूँ साहब, कपड़े प्रेस करने हैं, जाओ, मगर मैं तुम्हें जानना था, तुम तो परिवार के बारे बताकर चल दी। वह मुझे अजीब नजरों से देखती चली गई। अगले दिन पार्क में अकेले बैठा था, तभी आकर उसने नमस्कार किया। नमस्कार, बैठो, कैसी हो? ठीक हूँ, आप मेरे बारे में क्या और क्यों जानना चाहते हैं? वैसे ही तुम मुझे एक पहेली जैसी लगी, तुम्हें सूचना चाहता हूँ। वो मुस्कुरा कर बोली, कैसी पहेली, कैसा सूचना? वही एक औरत का विष्णु सहस्रनाम के सस्वर पाठ और साइन, कास, टेन यानी कि त्रिकोणमितीय ज्ञान का रहस्य। ओहो, अरे साहब जी, मैं अपने जमाने की पीसीएम ग्रेजुएट हूँ। मैं अपने पोते को फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, अंग्रेजी सब पाती हूँ। मेरा पाया मेरा बेटा फौज में कर्नल है। रही विष्णु सहस्रनाम का सस्वर और शुद्ध पाठ करने की बात, तो क्या एक औरत वह भी निम्न जाति की को ऐसा करने की मनाही है? मेरी जुबान पर जैसे ताला लग गया था। बहुत मुश्किल से बोल पाया, नहीं ऐसी कोई बात नहीं, फिर भी मुझे आपका संस्कृत के श्लोकों का ऐसा शुद्ध उच्चारण और कंठस्थ होना मुझे असाधारण लग रहा है। मुझे तो हनुमान चालीसा भी भूल जाता है। थोड़ी देर तक वह सिर झुकाए सोचमग्न बैठी रही, जैसे मन की गांठें खोलूं या ना खोलूं का निर्णय ले रही हो। कुछ देर के बाद बोली, ओआरएस घोल के बारे में जानते हैं आप? हाँ, क्यों नहीं, नमक और चीनी के घोल को कहते हैं जीवनदायिनी है ये तो, तो मुझे ओआरएस ही समझिए। पूजा पाठ वेदों का ज्ञान रखने वाली ब्राह्मण पुत्री और फिजिक्स में डॉक्टरेट की डिग्रीधारी नास्तिक पिता की संतान हूँ मैं। प्रेम विवाह था दोनों का। एक दूसरे से उलट स्वभाव के बावजूद एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करने वाले दंपति की संतान हूँ मैं। दोनों का ज्ञान व स्वभाव विरासत में मिला है मुझे। माँ के मृत्यु के उपरांत पिता को माँ के पूजा घर में बैठ घंटों पूजा करते देखा है मैंने। साहब पिताजी ने मेरी शादी उस जमाने में एक आईआईटीएन लड़के से की, मगर वह केवल पैसे कमाने की मशीन निकला। शराब और शबाब के शौकीन उस दुष्ट ने मुझे अपने दोस्तों को परोसना चाहा, लात मारकर चल दिया मैंने। पिता घर पहुंची तब पता चला घर को बेचकर ही उन्होंने मेरी शादी की थी।
शादी के बाद वह पता नहीं कहाँ चले गए। साहब पेट में मेरा यही फौजी बेटा था, मरने की कोशिश की तो एक धोबी और धोबिन ने मुझे बचाया और आज जो फ्लैट और नाम देख रहे सब उन्हीं का दिया हुआ है। जाती हूँ, मेरा बेटा एक दो दिन में आने वाला है, उससे जरूर मिलाऊंगी। एकदम मेरे पर गया है, विष्णु सहस्रनाम उसे भी कंठस्थ है। क्या कहकर पुकारूं इस देवी को? मन ने कहा। ओ आर एस लेटेस्ट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए।